Hello friends, welcome to my channel. स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। मैं हरप्रीत पटेल बात करूंगा आपसे इस वीडियो में उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की एक न्यूज़ के संबंध में। और अगर आप मेरा चैनल पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन को भी दबाना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नई वीडियोज़ की नोटिफिकेशन समय से मिलती रहे। और वीडियो को शेयर कीजिएगा और लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो देखते हैं न्यूज़ क्या है। देखिए, जैसा कि आपको पता है, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती परीक्षा की आंसर की एक बार आ चुकी है, जिसमें डेढ़ सौ क्वेश्चन थे और 11 जनवरी छः बजे तक, शाम छः बजे तक डेढ़ सौ क्वेश्चनों में एक सौ बयालीस क्वेश्चनों पर परीक्षार्थियों ने आपत्ति दर्ज की। तो उसके संबंध में देखिए अब निस्तारण चालू हो गया है। तो उसमें देखिए एक न्यूज़ सामने आई है कि चौवन प्रश्नों के सही उत्तर पर भी आपत्ति दर्ज कराई है। यानी कि जो 8 जनवरी को शिक्षक भर्ती परीक्षा की उत्तर कुंजी जारी की गई थी, उसमें जो आंसर दिए गए थे परीक्षार्थियों ने वही आंसर लिखकर आपत्ति दर्ज कर दी है। कितना हास्यास्पद है ये बात कि मतलब आंसर की में भी वही उत्तर दिया गया है और लोगों ने वही उत्तर लिखकर जो है आपत्ति दर्ज की है। क्या बात है, कितना खाली समय है लोगों के पास। तो वही पढ़ते हैं न्यूज़ कि चौवन प्रश्नों के सही उत्तर पर भी आपत्ति। परीक्षा नियामक की ओर से जारी उत्तर कुंजी के सही उत्तर कुंजी के उत्तर सही, फिर भी अभ्यर्थियों ने उठाए सवाल। तो पढ़ लेते हैं इस न्यूज़ को आराम से। लिखा है, उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा के चौवन प्रश्न के उत्तर आंसर की में सही थे, फिर भी अभ्यर्थियों ने इस पर आपत्ति दर्ज करा दी। हालांकि प्रथम दौर की जांच में ये आपत्तियां निरस्त कर दी गई हैं। सचिव की ओर से सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा की उत्तर कुंजी 8 जनवरी को जारी करने के बाद परीक्षार्थियों से 11 जनवरी शाम 6 बजे तक आपत्ति दाखिल करने को कहा गया था। कई परीक्षार्थियों ने परीक्षा नियामक की ओर से जारी उत्तर को सही माना, लेकिन आपत्ति दर्ज कर दी। सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी अनिल भूषण चतुर्वेदी ने इस बात को बात को हास्यास्पद बताया। कहा कि डेढ़ सौ प्रश्नों में एक सौ बयालीस प्रश्नों के खिलाफ परीक्षार्थियों ने आपत्ति दाखिल कर दी। कितनी वाकई में जो है डेढ़ सौ प्रश्न की परीक्षा है, उसमें से एक सौ बयालीस प्रश्नों पर आपत्ति दर्ज कर दी गई है, तो वाकई में एक हंसी वाली बात है।
परीक्षार्थियों की आपत्ति की जब जाँच की गई तो पता चला डेढ़ एक सौ बयालीस प्रश्नों में से चौवन ऐसे प्रश्न हैं जिसके जवाब और परीक्षार्थियों के जवाब, मतलब आंसर की में जो प्रश्न दिए गए थे उनके जवाब और परीक्षार्थियों के जवाब एक ही हैं। इसके बाद भी आपत्तियां आई। सचिव का कहना है कि यह चौवन सवाल पहली बार स्क्रीनिंग में निरस्त कर दिए गए। उन्होंने कहा है कि आगे यही परीक्षार्थी जब कोर्ट में याचिका दाखिल करेंगे तो वहां यह बताया जा सकेगा कि किस प्रकार से परीक्षार्थियों ने उनके ही उत्तर को सही मानकर आपत्ति दाखिल की है। सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी अनिल भूषण चतुर्वेदी जी का कहना है कि परिषदीय विद्यालयों की पुस्तक में पुस्तकों में दी गई जानकारी उच्च कक्षाओं में अपग्रेड कर दी गई है। ऐसे में परीक्षार्थी परिषदीय पुस्तकों को क्यों आधार मानते हैं। परीक्षा नियामक के इस बयान के बाद तो अब लग रहा है कि परिषदीय विद्यालयों के बच्चों को छोटी कक्षाओं में गलत जानकारी दी जा रही है। तो ये थोड़ा सोचने वाली बात है कि उच्च कक्षाओं में जो है, जो जानकारी है उसे अपग्रेड कर दिया गया है, लेकिन जो परिषदीय विद्यालयों में पुस्तकें चल रही हैं उसमें जो है जानकारी गलत दी गई है। तो इस पर जो है थोड़ा सोचने वाली बात है और शासन को इस पर सोचना चाहिए और जो पुस्तकें आएँ परिषदीय विद्यालयों में उनमें भी जानकारी अपग्रेड की जाए। तो ये बात सामने आई है कि जो उच्च कक्षाएँ हैं उनमें जो जानकारियाँ हैं वो अपग्रेड हुई हैं और जो परिषदीय कक्षाएँ हैं, परिषदीय विद्यालयों की कक्षाएँ उसमें जानकारी अपग्रेड नहीं है। अगर आप उसको आधार बनाकर प्रश्नों को भेजते हैं, आपत्तियाँ भेजते हैं तो उनको नहीं माना जाएगा। तो देखिए, डेढ़ सौ प्रश्नों की परीक्षा में एक सौ बयालीस प्रश्नों पर आपत्ति हुई, जिसमें से चौवन प्रश्नों के सही उत्तर पर भी आपत्ति हुई। तो क्या बात है, क्या बताएँ इन लोगों को, केवल समय बर्बाद करना है शासन प्रशासन का, जिससे कि ये भर्ती उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती परीक्षा ये निरस्त हो और किसी कारणवश जो है जो ये प्रक्रिया पूरी होने वाली है वो ना हो पाए। देखिए, एक बात मैं बता दूँ कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती परीक्षा निरस्त नहीं होगी, कुछ भी हो जाए। जैसे कि अड़सठ हज़ार पाँच सौ को बहुत से लोग निरस्त कराना चाहते थे, लेकिन वो निरस्त नहीं हुई, तो उसी प्रकार उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती परीक्षा भी निरस्त नहीं होगी। ये बात आप लोग सुन लीजिए।
जो भी इस परीक्षा को निरस्त कराना चाहते हैं, क्योंकि निरस्त वही कराना चाहते हैं जो इस परीक्षा में सफल नहीं हुए हैं। मैं ये नहीं मानता कि जो सफल नहीं हुए हैं यो, वो योग्य नहीं हैं, वो किसी कारणवश इस परीक्षा में सफल नहीं हो पाए हैं, लेकिन उनका ये सोचना गलत है कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती परीक्षा निरस्त हो जाए, क्योंकि जीवन में बहुत से अवसर आएंगे आपके सामने यही अभी, और ये नहीं है कि यही अवसर है आपका। कुछ लोगों के पास यही अवसर था और वो नहीं हो पाए, तो उनके लिए क्या किया जा सकता है, इस बात को यहीं पे छोड़ते हैं। और देखिए, कट ऑफ के संबंध में मैं वीडियो इसलिए नहीं लाता क्योंकि अगर मैं वीडियो लाऊंगा, मुझसे जो है पचासी हज़ार लोग जो है जुड़े हुए हैं और उसमें से बहुत से लोग ऐसे होंगे जिन्होंने सुपर टेट दिया है, तो वो मानते हैं कि मैं जो बताऊंगा वो लगभग सही ही होगा, तभी तो मुझसे जुड़े हुए हैं। अगर मैं बाई चांस बता दूं कि जनरल का कट ऑफ इतना जाएगा, B C S C S T का कट ऑफ इतना जाएगा, तो लोग परेशान हो जाएंगे। अगर उनका कम होगा गुणांक तो वे परेशान हो जाएंगे। इसी वजह से जो है मैं मैं थी फिर जो है वही कट ऑफ संबंधी वीडियो नहीं लाता। और बहुत से चैनल बताते हैं कि जनरल का कट ऑफ इतना जाएगा, बीसी का कट ऑफ इतना जाएगा, एस सी एस टी का कट ऑफ इतना जाएगा, तो वो उनका मन है, वो बताएं, अपना चैनल का टीआरपी बढ़ाएं, क्योंकि मुझे नहीं बढ़ाना है अपनी चैनल की टीआरपी, क्योंकि जो सही बताता है उसकी टीआरपी खुद ही बढ़ती है। देखिए, रिज़ल्ट से पहले ये बताना कि कट ऑफ इतना जाएगा, ये होगा, ये नहीं होगा, वो नहीं होगा, तो ये मैं मानता हूँ सब गलत है, क्योंकि जब तक 22 जनवरी को रिज़ल्ट ना आ जाए तब तक मैं जो है अपना गुणांक संबंधी वीडियो नहीं लाऊंगा, क्योंकि रिज़ल्ट आने के बाद ही क्लियर होगा कि क्या होगा, कि कितने लोग पास होंगे, कितने पास नहीं होंगे, तो ये सब चलता रहता है। तो इसीलिए जो है मैं कट ऑफ संबंधी वीडियो नहीं लाता। एक न्यूज़ रह गई है कि आपत्ति पर लग सकता है शुल्क। जैसे कि आपको पता होगा कि जो सीटेट का एग्ज़ाम होता है, यूजीसी नेट का एग्ज़ाम होता है, जब आंसर की आती है तो उसके बाद जो है आपत्तियाँ ली जाती है। तो आपत्तियाँ लेने के लिए एक हज़ार रुपये प्रति प्रश्न के हिसाब से शुल्क लिया जाता है। तो उस पर जो है विचार कर रही है परीक्षा नियामक। देखिए न्यूज़ है, पढ़ लेते हैं। परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय से होने वाली परीक्षाओं के सवाल पर आपत्ति उठाने के लिए अब परीक्षार्थियों को देना पड़ सकता है शुल्क। सीबीएसई की ओर से होने वाली केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा सीटेट और यूजीसी नेट में भी परीक्षार्थियों की ओर से किसी सवाल पर आपत्ति जताने पर एक हज़ार रुपये प्रति प्रश्न शुल्क लिया जाता है।
तो परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय भी इस व्यवस्था पर विचार कर रहा है, बिल्कुल अच्छी बात है, क्योंकि ये जो फालतू की आपत्तियाँ होती हैं उन पर जो है रोक लगेगी और सही प्रश्नों पर जो है आपत्तियाँ होंगी। तो ये अच्छी बात है कि परीक्षा नियामक इस पर कार्य करे और इस प्रक्रिया को आगे बढ़ाए, क्योंकि जिसको ज़रूरी है, जिस प्रश्न पर आपत्तियाँ ज़रूरी है उसी पर आपत्तियाँ करना सही है, अन्यथा गलत है, क्योंकि इससे जो है शासन का समय बर्बाद होता है और रिज़ल्ट आने में देरी होगी, प्रक्रिया देर में स्टार्ट होगी, तो ये सब चीज़ें चलती रहती हैं। इसीलिए ये जो शुल्क है, शुल्क की प्रक्रिया इसको शुरू होना ज़रूरी है। तो ये सब बातें हैं, बहुत सी बातें हैं जो मैं कहना नहीं चाहता, फिर भी धीरे-धीरे आपको पता चल जाएंगी मेरी बातें। तो खैर ये न्यूज़ जो है कि 142 प्रश्नों पर आपत्तियां दर्ज की गई, जिसमें से चौवन प्रश्न ऐसे हैं जो परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय की ओर से जारी की गई आंसर की में सेम उत्तर वही है जो परीक्षार्थियों ने आपत्ति दर्ज कराई है। अगर यही एक हज़ार रुपये शुल्क होता तो कोई दर्ज नहीं कराता और वही प्रश्नों पर आपत्तियां जाती जो आपत्ति योग्य हैं। तो ये बात है कि चौवन प्रश्नों के सही उत्तर पर भी आपत्ति कर दी गई है और मेरा मानना है कि आपत्तियां चाहे कितनी भी हो गई हों, तीन से चार प्रश्न पर ही आपको अंक मिलेगा, इससे ज़्यादा अंक नहीं मिलेगा। तो ये बात ध्यान रखिएगा। तो thank you friends, मेरा वीडियो पे ख़त्म होता है, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you friends, आपका मेरे चैनल पर आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।